हेलो दोस्तो अगर आपको भी कुछ इसी तरह का light effect अपने वीडियो के background screen में कुछ इसी तरह का borderline देना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के end तक बने रहिएगा मैं आपको बहुत ही easy method में इस तरह का borderline कैसे बनाया जाता है यह सिखाने वाला हूँ तो चले फ्रेंट आपको इस की वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट color borderline बनाने के लिए आप लोग को सबसे पहले kind master open कर लेना है और उसके बाद फ्रेंट आप लोग को सामने जो दिख रहा है create new आप लोग को इस option पे क्लिक करके आप लोग को यहाँ पे select करना है इसके बाद फ्रेंट आप लोग को यहाँ पे black का background image को select करना है उसके बाद हम लोग इसका length को भी हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा इसको increase कर लेंगे इसके बाद फ्रेंट आप लोग को फिर से layer वाले option पे click करके आप लोग यहाँ पे media वाले option पे click करना है इसके बाद आप लोग को यहाँ पे इस तरह का एक gradient image को आप लोग को यहाँ पे Google से download कर लेना है इसके बाद आप लोग को यहाँ पे इसको add कर लेना है और इसके बाद हम लोग इसका size को हम लोग यहाँ पे पूरा screen में अच्छी तरीके से cover कर लेंगे उसके बाद आप लोग को overall animation पे click करना है उसके बाद फ्रेंड आप लोग को सबसे last में के animation दिखेगा clockwise का आप लोग को इस animation पे click करना है इसके बाद फ्रेंड आप लोग को उपर में yes वाले option पे click करना है और इसका भी length को हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा लेंगे इसक तरिकर से fit कर लेना है इसके बाद हम लोग इसका layer को हम लोग को यहाँ पर फूरा full कर लेंगे तो friend इतना करने के बाद friend आप लोग को फिर से layer वाले option पे click करके media वाले option पे click करना है और इसके बाद friend आप लोग को यहाँ पर जो भी अपना यहाँ पर जो वीडियो add करना चाहत कि हम लोग का यहां पर जो बोडर लाइन है वो किस परकार से बना है तो फ्रेंट आप लोग यहां पर देश सकते हैं कि हमने यहां पर जो बोडर लाइन एनविशन बनाया वो हम लोग का वीडियो पर कितना अच्छी तरीकी से दिख रहा है तो फ्रेंट आप लोग भी कुछ इसी परकार से borderline and vision मना के अपना कोई भी वीडियो में add कर सकते हैं तो फ्रेंड वीडियो को save करने के लिए आप लोग को इस option पे click करके नीचे जो दिख रहा है save का option आप लोग को इस option पे click करके वीडियो को यहाँ पे save कर लेना है